Hello friends, welcome to selection target. I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी आगामी परीक्षाओं की तैयारी में पूर्ण मनोयोग और मेहनत से लगे होंगे। दोस्तों, आपकी इस मेहनत में मैं भी एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन अपने वीडियोस के माध्यम से करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो जो भी आप देखते हैं, जो भी इससे सीखते हैं, वो आपकी आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही हेल्पफुल और यूज़फुल साबित हो। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के अपना ये टॉपिक। दोस्तों, आज हम महत्वपूर्ण पद और उनके व्यक्तियों के बारे में पढ़ेंगे, यानी महत्वपूर्ण पद में जो व्यक्ति आसीन है, जो बैठे हैं, उनके विषय में। और सबसे पहला प्रश्न आपके समक्ष है कि भारतीय सेना का सर्वोच्च सेनापति निम्न में से कौन होता है? भारतीय सेना का सर्वोच्च सेनापति निम्न में से कौन होता है? तो दोस्तों, आपके पहला ऑप्शन है राजनाथ सिंह, दूसरा है रामनाथ कोविंद जो कि हमारे राष्ट्रपति भी हैं, तीसरा ऑप्शन है नरेंद्र मोदी जो कि प्रधानमंत्री हैं, और विपिन रावत। तो दोस्तों बताइए कि भारतीय सेना का सर्वोच्च सेनापति निम्न में से कौन है? दोस्तों ऑप्शन बी सही होगा, रामनाथ कोविंद जो कि हमारे राष्ट्रपति हैं। दोस्तों आपको ये ज्ञात होना चाहिए कि जो भारतीय सेना का जो सर्वोच्च सेनापति होता है वो देश का राष्ट्रपति ही होता है, और हमारे देश के राष्ट्र हमारा देश के राष्ट्रपति कौन है? रामनाथ सिंह जी हैं। इसलिए भारतीय सेना का जो सर्वोच्च सेनापति है वो रामनाथ कोविंद जी हैं। तो ये था आपका पहला प्रश्न और उसका जवाब। दोस्तों वीडियो के अंत में एक मतलब आप PDF में एक आपके लिए आंसर शीट अवेलेबल रहती है, आपको पता है। अगर आपको ये PDF चाहिए हो तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल जो कि selection target के नाम से ही है, जिसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से इस PDF को विथ आंसर शीट हासिल कर सकते हैं। इसलिए आपको कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, कोई कॉपी पेन नहीं लेना है, आपको सिर्फ पूरा ध्यान लगा करके पढ़ना है। और PDF जो है वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल जो कि selection target के नाम से आपको वहाँ उपलब्ध हो जाएगी। अब अगला प्रश्न है कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ निम्न में से कौन है? दोस्तों अभी हाल ही में नरेंद्र मोदी जी ने सीडीएस एक नया पद बनाया है जो कि सेनाओं से जुड़ी हुई हर प्रकार की समस्याओं को देखेंगे, सुलझाएंगे और जो भी बजट होगा उनके लिए वो गवर्नमेंट से अपनी बात रखेंगे। तो ये सभी जितनी भी सेना में अव्यवस्था हैं, इन अव्यवस्थाओं को दूर करने के लिए नरेंद्र मोदी सरकार ने चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस की नियुक्ति की है। तो इनमें से सीडीएस जो चीफ हैं वो कौन हैं? तो आपका पहला ऑप्शन है कि रामनाथ कोविंद जी, दूसरा ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, तीसरा ऑप्शन है जनरल विपिन रावत और डी ऑप्शन है अमित शाह। दोस्तों इस प्रश्न के आने की बड़ी संभावना है क्योंकि एक नया प्रश्न है, क्योंकि ये एक नया पद है जो कि गवर्नमेंट ने इसको बनाया है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण भी हो जाता है सैनिक दृष्टि से, डिफेंस की दृष्टि से, इसलिए ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
तो इसका जो ऑप्शन सही ऑप्शन है दोस्तों वो है जनरल बिपिन रावत, जो कि हमारे सेना के जो थल सेना होती है उसके जो अध्यक्ष थे। रिटायर होने के बाद मोदी सरकार ने जनरल बिपिन रावत को चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ घोषित कर दिया। तो याद रखिएगा आपका ऑप्शन है जनरल बिपिन रावत, यानी सी नंबर। दोस्तों अगला प्रश्न है कि वर्तमान वायुसेना अध्यक्ष निम्न में से कौन है? वर्तमान वायुसेना अध्यक्ष निम्न में से कौन है? आपका ऑप्शन है R K S Bhadauria, option B Bipin Rawat, option C Rakesh Asthana, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको बताना है कि वर्तमान वायुसेना अध्यक्ष निम्न में से कौन है। दोस्तों आपका ऑप्शन ए जो है वो सही है, आर के एस भदौरिया आपके वर्तमान वायुसेना अध्यक्ष हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि वर्तमान नौसेना अध्यक्ष निम्न में से कौन है? आपके ऑप्शन हैं option A Ajit Kumar, option B Karambir Singh, option C Girish Bapat और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आपको बताना है कि वर्तमान नौसेना अध्यक्ष निम्न में से कौन है। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा करमबीर सिंह, जिनको बोलते हैं एडमिरल करमबीर सिंह। थल सेना अध्यक्ष जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं जनरल, जो उसका चीफ होता है उसके आगे हम लोग जनरल शब्द यूज़ करते हैं। जो वायु सेना अध्यक्ष होता है इसके आगे हम air chief marshal word use करते हैं और जो नौसेना अध्यक्ष होता है उसके आगे हम एडमिरल शब्द यूज़ करते हैं। तो वर्तमान जो नौसेना अध्यक्ष हैं वो है एडमिरल करमबीर सिंह। अगला प्रश्न है कि निम्न में से वर्तमान थल सेना अध्यक्ष कौन है? दोस्तों आपको अब थल सेना अध्यक्ष बताना है जो कि जनरल होते हैं। तो आपको बताना है, आपका ऑप्शन ए है Manoj Mukund Ranawane Naravane, option B Sanjay Kothari, option C Pankaj Kumar, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको बताना है कि वर्तमान थल सेना अध्यक्ष इस समय कौन है। तो दोस्तों आपका सही ऑप्शन है जनरल मनोज कुमार या मनोज मुकुंद नरवणे। इनके नाम के आगे जनरल मैंने इसलिए नहीं लगाया, नहीं तो आप पहचान लेंगे बड़ी आसानी से ही कि थल सेना अध्यक्ष यही हैं। तो नाम में कुछ सस्पेंस रखने के लिए मैंने जनरल वर्ड का यहाँ पर यूज़ नहीं किया है, लेकिन आपको मैं बस एक नॉलेज के लिए बता दूं कि थल सेना अध्यक्ष जो जो नाम होता है उसके आगे जनरल शब्द का ही प्रयोग किया जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। वर्तमान राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार निम्न में से कौन है? तो बताइए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? ये बहुत ही फेमस पर्सन है और इनका इतिहास तो अक्सर सोशल मीडिया पर ट्रोल करता रहता है। और आपका जो ऑप्शन सही ऑप्शन है वो है अजीत डोभाल जी। बता दें ये तो कई साल तक पाकिस्तान में भी रहे और वहाँ पे वहाँ की खुफिया जानकारी भारत पहुँचाते रहे और पाकिस्तान को खबर तक नहीं लगी। तो ये कितने इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ये आप समझ सकते हैं। तो इसलिए जो वर्तमान राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है वो अजीत डोभाल जी हैं, इनको ही नियुक्त किया गया है।
दोस्तों, अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार के वर्तमान मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? केंद्र सरकार के वर्तमान मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो आपका ऑप्शन है Nirmala Sitharaman, option B Arvind Kumar, option C Krishnamurthy Subramanian और ऑप्शन डी इनमें से कोई भी नहीं। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ कि निर्मला सीतारमण जो हैं वो हमारे देश की वित्त मंत्री हैं, इसलिए ये मुख्य आर्थिक सलाहकार तो हो ही नहीं सकती। ऑप्शन ए तो रॉन्ग है। और जो ऑप्शन सी है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम जो हैं वो हमारे केंद्र सरकार के जो हैं वो मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं, तो इसलिए ऑप्शन सी आपका सही माना जाएगा, कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। तो दोस्तों, आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी और आपको नोट करने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको ध्यान से वीडियो को देखना है, समझना है और जल्दी जल्दी स्किप करके आगे नहीं बढ़ना है। इससे क्या होता है कि चीज़ें चीज़ें फिर मिस हो जाती हैं या मन में कन्फ्यूज़न रह जाता है। अगर आप किसी चीज़ को पढ़ रहे हैं तो फिर पूरे मन से पढ़ें, नहीं पढ़ रहे हैं तो आप इसको इग्नोर करके आगे निकल सकते हैं। और आपको इसकी PDF जो है वो टेलीग्राम चैनल selection target के नाम से है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप पहुँच करके इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी प्रैक्टिस जो है वो दोबारा कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। केंद्रीय जांच ब्यूरो के वर्तमान निदेशक कौन है, यानी सीबीआई के वर्तमान निदेशक कौन है? दोस्तों, जितने भी ये पद हैं मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए मैं सामरिक दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इस टॉपिक को यहाँ पर आपसे डिस्कस करना ज़रूरी समझा और इसलिए मैं इस पर एक वीडियो बना रहा हूँ जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगा। और इसके बाद बाकी सब्जेक्ट के भी आपको वीडियो जो कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हिंदी, संस्कृत सबके आपको वीडियोस धीरे धीरे मिलते जाएंगे। तो दोस्तों, केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के वर्तमान निदेशक निम्न में से कौन है? Option A Rishi Kumar Shukla, option B Anindyo Majumdar, option C Sanjay Kumar Mishra, option D इनमें से कोई भी नहीं। तो बताइए दोस्तों कि सीबीआई के निदेशक निम्न में से कौन है? दोस्तों, option A Rishi Kumar Shukla CBI यानी केंद्रीय जांच ब्यूरो के वर्तमान निदेशक हैं, तो ये याद रखिएगा ऋषि कुमार शुक्ला। अगला प्रश्न है दोस्तों, इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी के वर्तमान प्रमुख कौन है? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पद होता है जो कि हमारे देश की सुरक्षा, गोपनीय सुरक्षा को बनाए रखता है। तो इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी के वर्तमान प्रमुख निम्न में से कौन है? आपके ऑप्शन है option A Sanjay Kothari, option B Arvind Kumar, option C Vivek Joshi, option D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, इनमें से सबसे जो सही ऑप्शन है वो कौन सा है? तो इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी के वर्तमान प्रमुख कौन है? तो आपका ऑप्शन है अरविंद कुमार यानी ऑप्शन बी। जो अरविंद कुमार हैं वह इंटेलिजेंस ब्यूरो के वर्तमान प्रमुख हैं।
दोस्तों, अगला प्रश्न है कि रेलवे बोर्ड के मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष यानी सीईओ कौन है? दोस्तों, अभी R R R B N T P C का एग्ज़ाम होना है, तो जब रेलवे का एग्ज़ाम है तो रेलवे से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ज़रूर पूछे जाते हैं, कई सारे टॉपिक होते हैं, इसलिए ये प्रश्न आपके लिए है कि रेलवे बोर्ड के मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष यानी सीईओ निम्न में से कौन है? Option A V K Yadav, option B Pramod Chandra Modi, option C Arun Kumar, option D इनमें से कोई भी नहीं। तो आपको बताना है कि कौन रेलवे बोर्ड के मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष हैं। दोस्तों, ऑप्शन ए वी के यादव सही है, यानी रेलवे बोर्ड के मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष जो हैं वो वी के यादव हैं। तो ये आपको याद रखना है, ये R R B N T P C के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो सकता है। अगला प्रश्न, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी के वर्तमान अध्यक्ष निम्न में से कौन है? सेबी के वर्तमान अध्यक्ष जो हैं वो कौन है? आपका ऑप्शन है option A Ajay Kumar, option B Rajiv Gauba, option C Yashvardhan Sinha, option D Ajay Tyagi. तो दोस्तों, आपको बताना है कि सेबी के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो निम्न में से कौन है। और सेबी भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही इंपॉर्टेंट पद है देश के अंदर। तो आपके ऑप्शन मैंने बता दिए हैं, आपके सामने हैं और आपको सही ऑप्शन चुनना है। तो दोस्तों, सेबी के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो हैं अजय त्यागी, यानी option D. Option D Ajay Tyagi भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी के वर्तमान अध्यक्ष हैं। दोस्तों, अगला प्रश्न है कि भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ट्राई के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? दोस्तों, आप जानते हैं इस संस्था के बारे में कि ये जितने भी दूरसंचार, टेलीफोन, इन सब के बारे में अपनी एक रूल्स बनाती है, उस रूल्स को फॉलो करने के लिए टेलीकॉम कंपनीज़ को सजेस्ट करती है और अगर कोई कस्टमर के साथ कोई नुकसान होता है तो उस पर यह कार्रवाई भी करती है। तो भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ट्राई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? आपके ऑप्शन है P D Vaghela, option B Gargi Kaul, option C Ajay Bhushan Pandey, option D Rajesh Ranjan. तो दोस्तों, आपको बताना है कि ट्राई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है। दोस्तों, option A P D Vaghela जो हैं वो भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण के वर्तमान अध्यक्ष हैं। तो याद रखिएगा पी डी बघेला। अगला प्रश्न है कि वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त निम्न में से कौन है? दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और पिछली बार सुपर टेट 2019 जो हुआ था उसमें ये पूछा गया था और बहुत लोगों की गलतियां हुई थी इस क्वेश्चन में, क्योंकि उन्होंने क्या किया था कि एक वर्तमान और जो निवर्तमान यानी जो पूर्व थे उनको दोनों का नाम दे दिया, जिससे कि लोग अपडेट नहीं थे और कन्फ्यूज़न में इस क्वेश्चन को बहुत लोगों ने गलत किया। लेकिन अब ये क्वेश्चन गलत नहीं करना है। वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त निम्न में से कौन है?
पहला ऑप्शन है Sunil Arora, option B O P Rawat, option C Rajesh Chandra या ऑप्शन डी इनमें से कोई भी नहीं। तो दोस्तों वर्तमान जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, जो प्रेजेंट टाइम पर हैं, वो हैं सुनील अरोड़ा। और जो ओपी रावत हैं ये भूतपूर्व चुनाव आयुक्त रहे हैं, यानी मुख्य चुनाव आयुक्त जो भूतपूर्व थे वो थे ओपी रावत। और जो प्रेजेंट टाइम पर वर्तमान समय में जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वह हैं सुनील अरोड़ा। सुनील अरोड़ा याद रखिएगा, सवाल पूछा जा सकता है किसी न किसी एग्जाम में, तो इसलिए बहुत ध्यान से वीडियो ज़रूर देखिएगा। दोस्तों अगला प्रश्न है कि केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड का अध्यक्ष निम्न में से कौन है? केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड जो कि फिल्मों के बारे में अपनी राय देखता है, सेंसर बोर्ड भी का भी प्रयोग करता है, तो ये इसके अध्यक्ष निम्न में से कौन है? आपका पहला ऑप्शन है Neelam Bhardwaj, option B Prasoon Joshi, option C Dinesh Kumar, option D Ajit Kumar. ये चारों ऑप्शन हैं आपके सामने, आपको बताना है कि केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड का अध्यक्ष निम्न में से कौन है। तो दोस्तों ऑप्शन बी यानी प्रसून जोशी जो हैं वह केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के अध्यक्ष हैं। तो इस तरह से ये प्रश्न भी आपके समक्ष है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के वर्तमान महानिदेशक कौन हैं? दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट, डिफेंस सेक्टर में तो ये बहुत ही बड़ा पद है, पूरे आप जानते हैं अक्सर बड़ी-बड़ी जांच एजेंसियां जो होती हैं उनमें से ये प्रमुख है और ये देश के अंदर सभी हो रही दुर्घटनाओं घटनाओं की, खासकर जो आतंकवादी से जो आतंकवादी जो देश में हादसे करते हैं उनमें ये जांच करती हैं, जो कि राष्ट्रीय हित के मामले होते हैं। तो आपको बताना है कि राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के वर्तमान महानिदेशक कौन हैं। आपका पहला ऑप्शन है योगेंद्र चंद्र मोदी। पहला ऑप्शन है Yogendra Chandra Modi, option B Sanjay Mishra, option C Ajit Doval और ऑप्शन डी पंकज कुमार। तो दोस्तों अजीत डोभाल तो हो नहीं सकते क्योंकि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, इसलिए जो राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक हैं ऑप्शन ए योगेंद्र चंद्र मोदी। एक मोदी देश संभाल रहे हैं और एक मोदी राष्ट्रीय जांच एजेंसी के निदेशक हैं। तो याद रखिएगा ऑप्शन राष्ट्रीय जांच एजेंसी के जो वर्तमान महानिदेशक हैं वह हैं A option A Yogendra Chandra Modi. तो दोस्तों इस तरह से ये पंद्रह बहुत ही इंपॉर्टेंट विकल्पी प्रश्न थे जो मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किए और ये किसी न किसी आगामी एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे, इसलिए इस वीडियो को मिस नहीं कीजिएगा। और इसकी PDF जो है वो टेलीग्राम चैनल जो कि selection target के नाम से वहाँ उपलब्ध रहेगी, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो बस अगर आपको वीडियो पसंद आए, आपको हेल्पफुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को शेयर करें जिससे कि इसका लाभ और भी लोग ले सकें। मिलते हैं अपने अगले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।